हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। मैं अमरजीत प्रसाद। आज हम लोग एक नए अपडेट के साथ जो है आपके साथ शामिल है और आज के इस सेशंस में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो झारखंड टीजीटी के रिगार्डिंग जो है Biology and Chemistry के सिलेबस और स्ट्रेटजी पर जो है वो डिस्कस करेंगे और इनमें देखेंगे कि हमें किस बुक को फॉलो करना चाहिए, यानी कि बुक लिस्ट और अन्य तमाम जानकारियाँ परीक्षा के स्वरूप पर भी चर्चा करेंगे। तो जैसा कि जो प्रीवियस टीजीटी लिया गया था यानी कि 2016 सोलह सत्रह में, और उसके रिक्वायरमेंट क्योंकि कुछ पेंडिंग थे जो कि लगभग लगभग अब जो है वो संपूर्ण कर लिया गया है, तो बहुत जल्द जो है वो टीजीटी के वैकेंसी आने की पॉसिबिलिटी है, चांसेस है। तो इसकी तैयारी भी जो है आपको ज़ोर शोर से करनी होगी, क्योंकि इस पोस्ट के लिए जो है वैकेंसी एक बड़े तादाद में आते हैं। तो चूँकि हम अगर बात करें Biology और Chemistry, तो ये दो का कॉम्बिनेशन जो है वो इसमें रखा गया है। जैसे कि झारखंड टीजीटी में कुछ ऐसे पोस्ट हैं जो कि दो कंबाइंड सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग लिए जाते हैं, जैसे कि आपका मैथ के साथ जो है वो फिजिक्स को रखा गया है, उसी तरह से Biology के साथ जो है वो Chemistry को रखा गया है। तो अब आखिर इनमें सिलेबस क्या है और एग्ज़ाम पैटर्न क्या है उस पर हम लोग विचार करते हैं। वहीं जो अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा दें। हम अगर इसके न्यू बैच की बात करें, ठीक है, Biology और Chemistry का जो न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है वह आपका तेईस जून 2024 को न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, ये आपका बैच संख्या आपका थ्री है और इसकी जो टाइमिंग रहेगी, टाइमिंग आपका सेवन थर्टी पी एम, ठीक है, शाम में साढ़े सात बजे से ये क्लासेस होंगे जो कि डेली बेसिस पर होगा। इनमें इनरोल करने के लिए Svaroop Learning App Google Play से डाउनलोड करके या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, वहां से आप डाउनलोड करके ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आपके स्क्रीन पर जो नंबर है आ, उस पर व्हाट्सएप या फिर कॉल करके भी जो है आप इन कोर्सेस में ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स की विशेषताएं, लाइव क्लास के साथ साथ रिकॉर्डिंग क्लासेस भी अवेलेबल होंगे, अपडेटेड NOTES, पीडीएफ्स।
एंड जो आपका स्टडी मटेरियल है वो प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा टॉपिक वाइज तथ्यों के साथ जो है लॉट ऑफ एमसीक्यूज कराए जाएंगे, वीकली मॉक टेस्ट होगा, ये सारे जो हैं इसमें इन्वॉल्व हैं। अब चलिए हम लोग सबसे पहले टीजीटी के जो एग्ज़ाम पैटर्न है हम उस पर फोकस करते हैं। तो देखिए जो एग्ज़ाम्स है इसमें दो पेपर होंगे, जो कि पेपर वन सामान्य ज्ञान और सामान्य हिंदी से संबंधित होगा, जबकि पेपर टू जो है आपका स्पेसिफिक सब्जेक्ट जिसमें कि हम लोग देख रहे हैं Biology and Chemistry का। तो अब देखिए जो पहला पेपर होगा उसमें 200 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 200 मार्क्स के, ठीक है। इसमें 100 जो है आपका हिंदी भाषा से संबंधित होगा और 100 जो है वो जीके जीएस से संबंधित होगा। उसके बाद जो है आपका 150 क्वेश्चंस, ठीक है, 150 क्वेश्चन जो है वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगी जिसमें आपकी नियुक्ति होनी है। जैसे कि यहाँ पर कंबाइंड में आपको देखना है जिसमें कि Biology और Chemistry है। अब देखिए इसमें न्यूनतम अर्हता, ठीक है, पेपर वन क्वालिफाइंग नेचर का होगा जिसमें आपको 33% मार्क्स लाना है, यानी कि 66 मार्क्स। और वहीं दूसरा जो है पेपर, पेपर टू जो कि आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक है, इसमें 50% मार्क्स लाना अनिवार्य है। अगर आप 50% मार्क्स से कम लाते हैं तो आप डिसक्वालीफाई होंगे। पेपर वन भले आप क्वालिफाई कर लिए हैं तो, यानी कि मिनिमम क्राइटेरिया ये रखा गया है कि 50%। अब जिनका 50% से अधिक होगा, ठीक है, उनका जो है वो मेरिट निकाला जाएगा और ऊपर से जो है वो सेलेक्टेड किए जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम लोग जैसा कि हमने बताया कि पेपर टू में जो है आपका वन फिफ्टी क्वेश्चंस होगा, तो आपको बायो से जो है वो सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे एंड केमिस्ट्री से जो है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे। इस तरह से वन फिफ्टी क्वेश्चन जो है आपका दोनों पेपर मिलाकर लिए जाएंगे और एक क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा, यानी कि वन सॉरी थ्री हंड्रेड जो है वो मार्क्स अलॉट होंगे। अब आते हैं हम लोग सिलेबस पर। तो अगर हम Biology की बात करें तो Biology के अंतर्गत जूलॉजी एंड बॉटनी दोनों को शामिल किया गया है। बॉटनी में यानी पार्ट ए में जो है वो बॉटनी को रखा गया है बायो के अंतर्गत। इसके अंतर्गत हमें जिन तथ्यों या फिर जो टॉपिक्स पढ़ना है उसमें binomial nomenclature of plant with example.
cell structure of plant and function of cell organelles, then structure and function of DNA, deoxy nucleic, deoxyribonucleic acid, plant tissues and its structure and function. क्योंकि यहाँ पर मुख्य रूप से हम बॉटनी की बात कर रहे हैं तो प्लांट से संबंधित जो है वो यहाँ पर चीज़ों को हमें देखना होगा, जिसमें कि हम प्लांट के अंतर्गत उसका नोमेनक्लेचर, फिर सेल्स, डीएनए और tissue and then mitosis process, फिर parasites and saprophytes mode of nutrition in plant, then transpirations and then photosynthesis and factor affecting photosynthesis. ये टॉपिक्स पार्ट वन के अंतर्गत बॉटनी। इसके अलावा role of photo sorry phyto hormones in plant and then reproduction in plant, typically ecosystem, physic physic and biotic factor यानी physical and biotic factor, food chain and energy flow. ठीक है, ये टॉपिक्स आपने ईवीएस वगैरह में भी पढ़ा होगा, तो यहाँ पर हमें इसके बारे में भी डिस्कस करना है। एंड देन इन्वायरमेंटल पॉल्यूशंस, जिसके अंतर्गत air, water and sound pollutions के बारे में तथा इट्स यानी देयर कंट्रोल्स यानी इनके कंट्रोल नियंत्रण कैसे किया जाए इसके बारे में भी यहाँ पर डिस्कस करना है। तो ये पार्ट ए में आपका ग्यारह टॉपिक दिया गया है। वहीं हम अगर बायोलॉजी के पार्ट टू की बात करें तो इसमें जूलॉजी दिया गया है, यानी कि जीव जंतुओं से संबंधित तथ्यों को यहाँ पर देखना है, टॉपिक्स को देखना है। तो जिसमें पहला है classifications of animals up to class level with characters and example, then structure and function of biomolecules like nucleic acid, protein, lipids and carbohydrates, then mechanism of animal cell division, replications, transcriptions and translations in prokaryotics and eukaryotics के बारे में, then Mendel's law of hereditary, sex determination in Drosophila and males, linkage and cross and crossing over, human genetic diseases, mutations and their role in evolution.
Then physiology of digestion, circulation and extraction in mammals, mechanism of nerve impulse conduction and reflex action. Then now 6 point, endocrine glands and their hormones with a special refer to reproductions. Then theory of evolution, Darwinism, Lamarckism and modern synthetic theory के बारे में देखना है। 8 number, human diseases, causative agents, symptoms, prevention and their control caused by bacteria and virus. ठीक है, प्रमुखता से हमें बैक्टीरिया और वायरस जनित रोगों को देखना है। Then deficiency diseases of vitamins and minerals and then aquaculture, apiculture, sericulture, poultry farming and its economic importance. तो ये 10 टॉपिक्स जो है आपको जूलॉजी के अंतर्गत देखना है। Now next is chemistry. Chemistry के अंतर्गत भी दो पार्ट करके दिया गया है, जिसमें पार्ट ए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, जबकि पार्ट बी जो है वो इनऑर्गेनिक नहीं, यहाँ पर पार्ट ए में इनऑर्गेनिक दिया गया है and part B organic chemistry. Inorganic के अंतर्गत एटॉमिक स्ट्रक्चर्स, अब एटॉमिक स्ट्रक्चर्स में भी जो है हमें कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स पर ज़्यादा फोकस करना है, बाकी बेसिक चीज़ें जो है उसको तो हमें जानना ही जानना है। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर्स में fundamental particles of matter, atomic model, Rutherford's and Hund's. Atomic model में रदरफोर्ड्स के बारे में देखना है, फिर Hund's, Hund's rules, Pauli exclusive principle. Now next periodic table. Periodic table में यहाँ पर पीरियोडिसिटी ऑफ, ठीक है, पीरियोडिसिटी, फिर जो है वो electronegativity, electro affinity and ionization potential. Chemical bonding के अंतर्गत हमें covalent bond, ionic bond, hydrogen bonding, van der Waals force इसके रिगार्डिंग। नाउ अगर हम कोऑर्डिनेट केमिस्ट्री की बात करें तो इसमें डबल एंड कॉम्प्लेक्स सॉल्ट, फिर Werner theory, effective atomic number and valence bond theory in complexes. उसके बाद जनरल केमिस्ट्री में यहाँ पर देखिए पीरियोडिक टेबल है, उसमें कुछ ग्रुप्स के कुछ एलिमेंट्स को फोकस किया गया है, जिसमें group one B, two A, two B elements of periodic table और कुछ इसके एल, ये एलिमेंट्स को कैसे जो है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है और इसके क्या प्रॉपर्टी है, जिसमें कि silver, boron, phosphorus and chromium तथा इनके प्रॉपर्टी, स्ट्रक्चर और इसके यूजेज के भी बारे में यहाँ पर डिस्कस करना है। नेक्स्ट सिक्स पॉइंट जो है वो आपका preparation, property, structure and use of following compounds, जिनमें कंपाउंड में कुछ स्पेसिफिक जो कंपाउंड दिए गए हैं वो आप देख सकते हैं। Hydrogen peroxide, ozone, hydrazine, hydroxy, hydroxyl amide, acid and potassium permanganate. Next seven में दो पॉइंट करके दिया गया है, जिसमें ए है different theory of acid bases, hard and soft acid, reaction in ammonia, ये लिक्विड अमोनिया। दूसरा है principle involve in the separation of cations, solubility, product, common ion effect. And now next है preparation, properties, bonding and application of alkyls and aryls of lithium and caesium S N. तो ये आठ टॉपिक जो है आपका इसके अंतर्गत दिया गया है। Now next organic chemistry, इसमें hybridization in organic chemistry compound, nomenclature of organic compound, hybridization and nomenclature यहाँ पर देखना है। Now alcohol के बारे में डिस्कस करना है। अल्कोहल में यहाँ पर इसका classification, preparation, property, distinct between different type of monohydric alcohol and phenols के भी बारे में पढ़ना है, जिसमें फिनॉल में preparation, properties, comparatively acidic strength of alcohol and phenols के बारे में। Now next carbo hydro carbohydrates, जिसमें कि इसका classification, nomenclature, glucose, fructose, chain lengthening and chain shortening of aldoses and conversion of glucose into fructose and vice versa तथा determinant of open chain and ring structure of glucose. Now next four point जिसमें ए और बी करके दिए गए हैं, जिसमें कि preparation and synthetic use of malonic ester and Grignard reagent, and now preparation, properties and usage of urea and pyridine. Next जो पॉइंट है वो explain tetravalent of carbon and type of hybridization in organic radical carbonium ions and carbonium and their formation and stability effect in organic compound and then inductive फिर एस्मेरिट एंड हाइपर कंजुगेट तथा रिजोनेंस, ठीक है, ये यानी कि कार्बन, ठीक है, कार्बन के कंपाउंड्स के बारे में यहाँ पर डिस्कस करना है specially. And now next general method, preparations and property of monocarboxylic acid and their derivatives. उसके बाद टाइप ऑफ आइसोमर्स, इसमें कुछ स्पेसिफिक आइसोमर के ही बारे में देखना है, जिसमें optical, geometrical, conformational and tautomerism. Next जो है वो हमारा सिंथेटिक पॉलीमर्स, जिसके अंतर्गत additional, addition, polymerization, free radical vinyls, polymerization, condensation polymerization and polyesters तथा पॉलीएमाइड्स के बारे में डिस्कस करना है। And now next B number जो पॉइंट है वो soaps and synthetic detergent, colours and constitution of dye and their synthetic, synthesis, oils and fat. तो ये हमारा कंप्लीट सिलेबस है TGT, Jharkhand TGT biology and chemistry के लिए, यानी कि जो कैंडिडेट ग्रेजुएशंस में बायोलॉजी किए हैं उसके साथ केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन है, यानी कि उनको केमिस्ट्री भी पढ़ना है। वहीं अगर जो केमिस्ट्री किए हैं उनको बायोलॉजी भी लेना है, ठीक है। तो यानी कि दोनों कैंडिडेट जो ग्रेजुएशंस में बायोलॉजी किए हैं उनके लिए दोनों टॉपिक पढ़ना है, जो केमिस्ट्री पढ़े हैं उनको भी ये दोनों पढ़ना है। देखिए यहाँ पर जो है इन चीज़ों को ध्यान रखना है कि ग्रेजुएशंस में जो ऑप्शनल होता है, ठीक है, उसमें ये होने चाहिए, ये क्राइटेरिया है। तो ये हम लोगों ने यहाँ पर सिलेबस की बात की। अब देखिए इस सिलेबस को हम कहाँ से कवर कर सकते हैं और कैसे जो है हम इन्हें, ठीक है, कैसे जो है हम इन्हें कवर कर सकते हैं। तो देखिए जो हमारा सिलेबस दिया गया जिसमें कि हमने अभी बताया बायोलॉजी, बायोलॉजी में जो है वो आपका जूलॉजी एंड बॉटनी। वहीं अगर हम बात करें केमिस्ट्री का, तो इसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, तो देखिए इन टॉपिक्स को कवर करने के लिए, ठीक है, इन टॉपिक्स को कवर करने के लिए एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ ये जो आपका एनसीईआरटी का बुक है, ठीक है, एनसीईआरटी का बुक, इसके अलावा आपने जो ग्रेजुएशंस में पढ़ा है, ठीक है, ग्रेजुएशंस में part one, part two, part three. तो अब देखिए यहाँ पर ये जो बुक्स हैं वो हमारे लिए काफ़ी मददगार होंगे, क्योंकि इनमें हमें सारे टॉपिक्स को पढ़ने तो नहीं है, जितने टॉपिक्स पढ़ने हैं बस हम उन्हीं पर अगर यहाँ पर फोकस करते हैं। खासकर ग्रेजुएशंस में क्या होते हैं कि हर एक राइटर का बुक आता है, ठीक है, अलग अलग राइटर्स के अलग अलग बुक आते हैं, तो वहाँ पर भी आप संग्रहित करके पढ़ सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये चीज़ें जो है आपको करने में थोड़ा टाइम अधिक लगेगा, आप पैसेंस को जो है वो बनाकर अगर आप सिक्वेंस नहीं करते हैं तो कर सकते हैं। तो देखिए जो क्लासेस लिए जाएंगे यानी ऑनलाइन जो क्लासेस होगा, तो इसमें सारे चीज़ों को जो है एक सुगठित वे में, ठीक है, समाहित करते हुए आपके क्लासेस होंगे, जिसमें कि आपको NOTES के साथ साथ जो है एमसीक्यूज, लॉट ऑफ प्रैक्टिस भी कराए जाएंगे और एक सीमित समय में आप पूरे सिलेबस को कवर कर, कर सकते हैं और अच्छे से रिवीजन कर सकते हैं। तो ये क्लासेस में बेनिफिट्स होगा। बाकी आप जानते हैं कि सेल्फ स्टडी भी काफ़ी अहम है, लेकिन सेल्फ स्टडी आप सही अगर गाइडलाइंस में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट्स होगा। अदरवाइज़ क्या होते हैं कि हम आज कुछ एक टॉपिक देख रहे हैं, दूसरे दिन कोई और टॉपिक, यानी बिना हम कंप्लीट किए क्या करते हैं कि हमारा मन जो है वो इधर उधर भागते रहता है कि हम चलिए उसको देखते हैं उसको, फिर पता चलता है एग्ज़ाम आता है तो हमने तो थ्रूली पढ़ा ही नहीं, तो उस वे में क्या है कि आप चूक जाते हैं। तो चूँकि ये वैकेंसी बहुत दिनों बाद आ रही आएगी, क्योंकि पिछला जो था वो 2016-17 में हुआ था, कुछ कारणों से जो है एग्ज़ाम के रिजल्ट जो थे वो पेंडिंग में थे, जिसे अब जो है वो यानी हाई कोर्ट्स के दिशा निर्देश पर जो है वो नियुक्त किए गए हैं और ये प्रक्रिया शायद लगभग लगभग अब कंप्लीट हो चुकी है। तो इन कोर्सेज में ज्वाइन करने में आप करके जो है आप अपने स्टडी को काफ़ी बेहतर कर सकते हैं।
और बाकी आप जानते ही हैं कि लोग जो है वो जब सब चीज़ आ जाते हैं नोटिफिकेशन वगैरह, तब आप तैयारी करना स्टार्ट करते हैं, जो कि हम उतने समय में अच्छे से नहीं कवर कर पाते हैं और हम चूक जाते हैं। तो इसलिए आप वेट ना करें कि वैकेंसी आएगी, नोटिफिकेशंस आएगी, जब फॉर्म फिलअप होने लगेंगे तब हम जो है इसमें फिल करेंगे, तो आपका बहुत समय निकल गया होगा उस समय। इसलिए आप अभी से ही सतर्क हो जाएं और चूँकि जो लक्ष्य रखें, और आप जानते हैं कि झारखंड टीजीटी का टीचर्स अपने आप में एक अहम पोस्ट होता है, तो आपका सपना भी होगा, तो इस सपनों को पूरा करने के लिए जो है आपको मेहनत भी करनी होगी। तो आप जो है तैयारी में लग जाए अभी से ही। बाकी जो आपके कोर्सेस हमने जैसा कि अभी बताया कि आपका तेईस तारीख से जो है एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, तेईस जून से न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है आपका बायो एंड केमिस्ट्री का, जिसका टाइमिंग जो है वो सेवन थर्टी पी एम होगा, ठीक है। और काफ़ी मिनिमम प्राइस में जो है ये कोर्सेस अवेलेबल हैं। अभी जो है वो डिस्काउंट करके शायद अप्रोक्स सेवन थाउजेंड के आस आसपास इसका पड़ रहा है। और तो आप इनमें इनरोल्स कर सकते हैं। इनरोल्स करने का process Swaroop learning app Google Play से डाउनलोड करके, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से भी जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, या फिर आपकी स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है, या फिर इस नंबर पर भी eight seven zero nine one nine zero eight zero four, इस पर भी जो है वो आप व्हाट्सएप या फिर कॉल करके सारी जानकारियाँ और रजिस्ट्रेशंस करा सकते हैं। तो आज तक के सेशंस में हम यहीं पे रखते हैं। बाकी अगर किन्हीं का कोई क्वेरी हो या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शंस के माध्यम से पूछ सकते हैं। आपको जल्द से जल्द जो है वो कोशिश किया जाएगा उनका आंसर करने का। तो चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी जो हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा दे ताकि आने वाले क्लास का नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। तो thank you all of you.